हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाए बनाएँगे मटन और इसको हमने आधा किलो मटन लिया है। इसको हमने अच्छे से वॉश कर दिया है और इसमें एक चम्मच हम नमक डाल के इसमें और थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डाल देंगे ताकि ये अच्छे से उबल बॉइल्ड हो जाए। और इसमें हम तीन चार सीटी लगाने, लगाएँगे, चार सीटी लगाएँगे और प्याज लहसुन को हमने काट के डाल दिया है और इसी के साथ जीरा और काली मिर्च भी डाल दी है। थोड़ा सा डालेंगे हम गरम मसाला, ये साबुत गरम मसाला है, दो इलायची भी डाल देंगे साथ में और पानी डाल दिया था थोड़ा सा और इसका ढक्कन लगा के पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए पेस्ट हमारा बनके तैयार हो गया है और इसके ऊपर हमने डाल दिया धनिया पाउडर दो चम्मच, बड़े दो चम्मच, लाल मिर्ची आधी चम्मच, हल्दी आधी चम्मच और कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे। और साथ ही इसमें डाल देंगे नमक। नमक हमने आधी चम्मच डाला है क्योंकि एक चम्मच हमने बॉइल्ड करने में रख दिया था। और ये देखिए मटन हमारा अच्छे से बॉइल्ड हो गया है। चेक भी कर लिया हमने, तेल गरम करने के लिए रख दिया मैंने कढ़ाई में। इसी के साथ मैंने तीन तेज पत्ते और लहसुन डाल दिया है। और सारा मसाला जो हमने अभी तैयार करके रखा था सबको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे और कढ़ाई में इसको हम डाल देंगे। कढ़ाई में डालने के बाद इसको हम अच्छे से भून लेंगे सारे सभी मसालों को और लहसुन के पेस्ट को। ये देखिए थोड़ा सा हमने गैस को ढक के पका लिया था, तेल भी इसमें से अलग होने लग गया है। थोड़ा सा और इसको हम पकाएँगे और ये मसाला हमारा अच्छे से पक गया है। हमने बॉइल्ड किया हुआ जो मटन बनाया है उसको हम कढ़ाई में डाल देंगे और सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए सबको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। थोड़ा सा पानी डाल के इसको हम थोड़ा और पका लेंगे। आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें। इसमें हमने डाल दिया है मटन का मसाला एक चम्मच करीब। सबको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसको ढक के भी हम पका लेंगे पाँच से दस मिनट के लिए। ये देखिए पानी भी इसका अच्छे से पक गया है, उबाल आने लग गई है। गैस की फ्लेम को हम स्लो कर देंगे। स्लो आंच पे भी हम इसे पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। ये देखिए मटन हमारा बन के तैयार हो गया है और बहुत ही टेस्टी बना है। आपको अगर इसकी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you दोस्तों।